rahul gandhi की लोकसभा सदस्यता रद्द हो गई है और इस मामले पर बातचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ हैं केंद्रीय मंत्री Kaushal Kishore. सर, कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि चूंकि rahul gandhi निडर होकर हर मुद्दे पे मुखरता से संसद के भीतर और बाहर आवाज उठाते हैं, उसकी सजा उन्हें मिली है।
तो कांग्रेस पार्टी अपनी बात से बदलती क्यों है? एक तरफ कहते हैं कि rahul gandhi संसद में और बाहर में निडर होकर के मुखरता से आवाज़ उठाते हैं, दूसरी तरफ rahul gandhi विदेश में जाकर कहते, कहते हैं कि लोकतंत्र खत्म हो गया, लोकतंत्र की हत्या हो रही है, हिंदुस्तान में लोकतंत्र नहीं है। तो अगर लोकतंत्र नहीं है तो वो निडर होकर के अपनी आवाज़ कैसे उठाते हैं? निडर होकर के बोलना अच्छी बात है, संसदीय भाषा में बोलो, अच्छी बात बोलो, उसमें कौन मना किए हुए। लेकिन निडर होने का मतलब ये थोड़ी है किसी समाज को गाली देने लगोगे, किसी समाज को चोर कहने लगोगे। ये कहना गलत है कि नहीं है? ये गलत है। इसलिए जो rahul gandhi जी ने जो बोला कि सब मोदी चोर हैं, इस पर एक विधायक जिनके सरनेम मोदी था, उन्होंने मुकदमा किया और मुकदमे जो है में कोर्ट ने आदेश किया। अब उस कोर्ट के आदेश का जो दो साल की सज़ा या दो साल से ज़्यादा सज़ा होती है तो अपने आप अयोग्य हो जाता है, ऐसा हमारा भारत का संविधान कहता है। तो उस संविधान के अनुपालन में अगर उनको अयोग्य करार दिया गया है तो ये तो संविधान का पालन है, वो तो नहीं समझ में आता तो उसको पढ़ लेना चाहिए उनको। लेकिन जो लोग इसको राजनीतिक मुद्दा बनाने का काम कर रहे हैं या विपक्ष जो उनको सपोर्ट करने का काम कर रहा है rahul gandhi को, तो इसका मतलब rahul gandhi जी को सपोर्ट करने का मतलब कि जो rahul gandhi जी ने कहा कि सब मोदी चोर हैं, उनके बयान का भी समर्थन करने का काम विपक्ष कर रहा है और इसको पूरे देश की जनता देख रही है।
लेकिन पूरा विपक्ष तो ये कह रहा है कि लगातार आप लोग विपक्ष की आवाज़ दबा रहे हैं, लोकतंत्र को कुचला जा रहा है, कांग्रेस ने कहा कि उनका उत्पीड़न किया जा रहा है, तो इस तरीके से देश में लोकतंत्र तो बचेगा नहीं। विपक्ष को संसद में बोलने की आज़ादी नहीं दी जा रही है और जो बाहर बोलते हैं उनको इस तरह से उनको सजा दिला दिया जा रहा है।
कौन नहीं बोल रहा है, कौन नहीं बोल पा रहा है? अभी जब खुद कांग्रेस कह रही है कि सदन के अंदर rahul gandhi जी निडर होके बोलते हैं, सदन के बाहर बोलते हैं, और दूसरी तरफ कहें कि बोलने नहीं दिया जा रहा है, तो उनका बयान तो खुद में अपने आप एक दूसरे बयान को काटने का काम कर रहा है। मैं कह रहा हूँ आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लोकतंत्र और ज़्यादा मजबूत हुआ है, क्योंकि आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने अभी पचहत्तर वर्ष व्यतीत होने पर आज़ादी के जो अमृत महोत्सव मनाया, आगामी सन दो हज़ार सैंतालीस तक जब आज़ादी के सौ साल पूरे होंगे तब तक के पच्चीस साल का एक अमृत काल घोषित किया और उस पीरियड में इस पच्चीस साल में विकसित भारत बने, शिक्षा के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र में, सभी क्षेत्रों में एक विकसित भारत, आत्मनिर्भर भारत बने, ऐसा एक खाका तैयार किया है, प्रोग्राम तैयार किया प्रधानमंत्री जी ने, मोदी जी ने।
जिसके कारण विपक्ष को डर है कि आगामी 25 साल तक के दूसरी पार्टियों की सत्ता आने नहीं जा रही, विपक्ष की नहीं आने जा रही, बीजेपी की ही सत्ता रहेगी राष्ट्र के निर्माण में, देश के निर्माण में, विकसित भारत बनाने में। उससे एक डर पैदा हुआ है, इसलिए ये लोग बात को घुमाने का प्रयास कर रहे हैं और जनता के हित की बात नहीं कर रहे हैं।
तो आप कह रहे हैं कि उनमें डर पैदा, वो कह रहे हैं कि वो उधर जयराम रमेश कह रहे हैं कि भारत जोड़ो यात्रा की सफलता से बीजेपी घबरा गई है, अडानी मुद्दे पर हम लोग जेपीसी की मांग करें, उसे डाइवर्ट करने की कोशिश है, लेकिन हम डाइवर्ट नहीं होंगे, हम जेपीसी की मांग करते रहेंगे अडानी मसले पर।
तो फिर ये क्यों कहते हैं कि लोकतंत्र की हत्या हो रही है? भारत जोड़ो यात्रा की लोकतांत्रिक तरीके से हुई ना, सरकार ने उनको सुरक्षा भी मुहैया कराने का काम किया। उसके बाद भी rahul gandhi एक अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह देते दुर्भाग्य से मैं सांसद हूँ। तो rahul gandhi जी क्या बोलेंगे क्या नहीं बोलेंगे ये उनको खुद पता नहीं रहता। उनके मुंह से शब्द निकलते रहते हैं, वो बोलते रहते हैं, उनको किसी चीज़ पे कंट्रोल नहीं है। लेकिन विपक्ष को सोचना चाहिए, कांग्रेस के लोगों को सोचना चाहिए कि rahul gandhi जी के बयानों का, गलत बयानों का जो सपोर्ट करने का काम कर रहे हैं, जो लोग भी कर रहे हैं, जनता उन चीज़ों को देख रही, समझ रही। अब हिंदुस्तान की जनता बहुत समझदार है, आने वाले चुनाव में भी इसका उनको परिणाम देने का काम करेगी।
बहुत धन्यवाद। ये थे केंद्रीय मंत्री Kaushal Kishore और उनका साफ तौर से कहना है कि चाहे कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी पार्टियां जो भी सरकार पर आरोप लगाएं, लेकिन सच्चाई यही है कि सच क्या है वो देश की जनता देख रही है। ब्रजेश चेतन के साथ सुमंत कुमार, TV9 Bharatvarsh.